सतनाम सत साहेब। परिवर्तन, यानी समाज में कैसे मूलचूल परिवर्तन हो जाता है और हमें पता भी नहीं लगता। तो परिवर्तन के लिए केवल और केवल हमारा मन सबसे महत्वपूर्ण होता है। दूसरा तरीका, किसी अदृश्य शक्ति के द्वारा प्राकृतिक आपदाएँ ला करके हमारा मन पवित्र हो जाता है यानी परिवर्तित हो जाता है। तो परिवर्तन केवल मन के परिवर्तित होने से ही होता है। आप देखोगे कलयुग क्यों आया है? क्योंकि अधिकतर लोगों का मन गलत कार्यों में अर्थात क्रोध, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार में लिप्त है। इसी कारण कलयुग आया है। रोग, दुख, ग्रह क्लेश, आतंकवादी जितनी भी घटनाएँ हैं, युद्ध, ये सब क्या है? ये मन के गलत तरी तरफ़ लगने से ही तो है। और यदि मन सही दिशा में कार्य करे, संयम, क्षमा, संतोष, विवेक, विनम्रता के साथ तो सकारात्मक मन से औषधियों की खोज, यानी रोग से लड़ने के लिए जो हमारी औषधियाँ बनाई जाती है, उनकी खोज। और जितने भी आज आप आविष्कार देख रहे हैं, वायुयान है और इंजन है, बहुत सारे हैं, यानी रेडियो है, टेलीफोन है, कंप्यूटर है, आदि क्या है, ये सब मन की खोज ही तो है। तो मन के पवित्र और परिवर्तित होने से ही परिवर्तन संभव है। अब देखिए, ऐसा नहीं है कि अच्छी चीज़ें आज नहीं है, यानी आज कलयुग है तो ऐसी बात नहीं कि अच्छी चीज़ें आज नहीं है। जैसे पवित्र धार्मिक ग्रंथ भी हैं हमारे पास, हवन यज्ञ भी हम लोग करते हैं, दान पुण्य भी करते हैं, अच्छी संगति भी कुछ लोग करते हैं, संत महापुरुष आज भी हैं, अच्छे बनने के सभी संसाधन आज भी हैं और पहले भी थे, लेकिन फिर भी कलयुग है। तो अधिकतर लोगों का मन नकारात्मक सोच की ओर है। अब समय है कलयुग व सतयुग के मध्यकाल का। इस समय कुछ अच्छे व्यक्ति आ गए हैं और वह शेष को अच्छाई के लिए प्रेरित करेंगे, तो बाकी के लोग मानेंगे या कुछ मानेंगे और कुछ नहीं मानेंगे। अभी समय आगे बढ़ने दो, जब प्रकृति अपना कहर दिखाएगी, यानी इस मन परिवर्तित करने के लिए एक अदृश्य शक्ति का भी बहुत बड़ा हाथ होता है, योगदान होता है। तो जब प्रकृति अपना कहर दिखाएगी, जैसे बीमारी के द्वारा, भूकंप के द्वारा, बाढ़, वृष्टि, सुनामी, ज्वालामुखी, उसके कार्य करने के बहुत सारे तरीके हैं आदि तरीके से, तब उस समय बचे हुए व्यक्तियों का मन कुछ अच्छा करने व संगति, अच्छी संगति करने व धार्मिक कार्यों में भाग लेने के लिए सोचेगा।
अब मन परिवर्तित है, यानी जब प्रकृति अपना तांडव दिखाने के बाद बचे हुए लोग का मन परिवर्तित हो जाएगा। और इस समय केवल अच्छे लोगों द्वारा मार्गदर्शन करना मात्र है और वह समझ जाएँगे और वह मान लेंगे। जैसे सर्दी के मौसम में सुबह सुबह सूखी पत्ती भी आसानी से नहीं जलाए, जल जाती है। यानी सर्दी के मौसम में यदि कोई सुबह ही सुबह आग जलानी चाहे तो वह इतनी आसानी से नहीं जलेगी जितना कि गर्मी के मौसम में आग जल्दी जल जाती है। केवल माचिस की एक तिल्ली दिखाने की ज़रूरत ही होती है और आग लग जाती है और फिर बुझाई से भी नहीं बुझती। तो सामाजिक परिवर्तन में मन का सबसे महत्वपूर्ण योगदान है, वह मुख्य घटक होता है, यानी मन हमारा सबसे महत्वपूर्ण है। बस मन के परिवर्तित होने मात्र से कलयुग से सतयुग आ जाएगा। आज भी आप जरा सोच कर देखिए, यदि सभी लोग अपने मन को बदल ले, यानी काम क्रोध लोभ मोह अहंकार को छोड़कर संयम, क्षमा, संतोष और विनम्रता को धारण कर ले, तो क्या आज सतयुग नहीं है? वही, यानी समय भी वही है, लोग भी वही है, संसाधन भी वही है, लेकिन हमारा मन क्या है? हमारा मन परिवर्तित है और पवित्र हो गया है बस। तो इसके बदलने मात्र से ही सामाजिक परिवर्तन व काल परिवर्तन हो जाता है और सतयुग आ जाएगा। जो मन कलयुग में काम क्रोध लोभ मोह अहंकार में लिप्त था, वही मन सतयुग में संयम, क्षमा, संतोष, विवेक, विनम्रता धारण कर लेगा। बस इतना सा अदृश्य चीज़ों व आदतों में परिवर्तित करना है। बाहर से दिखने वाले कपड़ों व कार्यों में परिवर्तित परिवर्तन नहीं करना है। कुछ लोग सोचते हैं कि कपड़ों में परिवर्तन कर लेने मात्र से ही यानी हम अपने आप को बदल लेते हैं, तो ऐसा नहीं है। काम भी वही होंगे, आदमी भी वही होंगे, संसाधन भी वही होंगे, लेकिन क्या बदल गया है? हमारा काम करने का वह हमारा नज़रिया वह तरीका बदल गया है। और तरीका निर्भर करता है हमारे मन पर, और पवित्र मन में ही अच्छे संस्कार उत्पन्न होते हैं, वह ग्रहण होते हैं। अच्छे संस्कार से कार्यों का परिणाम अच्छा आता है। आप सभी सामाजिक परिवर्तन करने में अपना महत्वपूर्ण योगदान मन परिवर्तित करके कर सकते हैं और आपका महत्वपूर्ण यानी कर्तव्य भी है और इसमें आप अपना महत्वपूर्ण सहयोग करें। सतनाम सत साहिब।